नमस्कार दोस्तों, stock market studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके सामने डिस्कशन करूँगा एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो फ्यूचर में एक अच्छा खासा ग्रोथ लेकर, पोटेंशियल लेकर हायर लेवल में जा सकते हैं। देखिए, पहली बात तो कंपनी आज टॉप लेवल में है और दूसरी बात कंपनी एक आईटी सेक्टर के ऊपर है। तो आईटी सेक्टर में जिस तरीके से प्रेशर बने हुए हैं, जिस तरीके से दिग्गज दिग्गज कंपनी जैसे टीसीएस हो गया, इन्फोसिस, विप्रो, ये बड़े से बड़े प्लेयर्स के ऊपर जब मार्केट के ऊपर प्रेशर है, तब उस टाइम में भी इस कंपनी लाइफ टाइम हाई करते जा रहा है। तो इसका मतलब कुछ ना कुछ अलग पोटेंशियल तो है इस कंपनी में, जिसलिए कंपनी आज टॉप लेवल में है। तो सारे इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूँगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा कंटिन्यूसली इस तरीके से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। और इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि मैं बीच में जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपको सिखाऊँगा वो टेक्निकली चार्ट पैटर्न आपको बहुत हेल्प करेगा इस तरीके से ट्रेड लेने के लिए। और जब इस, जब कोई इस तरीके से ट्रेड बनता है, वो ट्रेड हायर पोटेंशियल होते हैं एज ए स्विंग ट्रेडिंग्स के लिए। आप शॉर्ट टर्म के लिए भी पैसा बना सकते हैं अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इस कंपनी के ऊपर, अगर आप, आप सोच रहे हैं कि मैं शॉर्ट टर्म में काम करूंगा, लॉन्ग टर्म में काम नहीं करूंगा, तो उसके लिए कुछ टेक्निकली चार्ट पैटर्न भी यहाँ पे बन रहा है। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक कौन सा है। तो सबसे पहले मैं बता दूं Artificial Intelligence, जिसका आ, मतलब इम्पैक्ट आज इंटरनेट दुनिया में किस तरीके से छा गया आप देख सकते हैं। हर काम अगर आप थोड़ा सा इंटरनेट सर्च करते हैं, अगर आप इंटरेस्ट में, इंटरनेट में इंटरेस्ट रखते हैं, आप देखेंगे Artificial Intelligence जो है वो मार्केट में आ, किस तरीके से काम कर रहे हैं। Artificial Intelligence होता क्या है मैं आपको बता दूं, तो ये एक मशीन लर्निंग है। और देखिए, मैं पहले, पहले हम लोग क्या करते थे, कंप्यूटर के माध्यम से हम लोगों को समझाना पड़-, पड़ता था कंप्यूटर्स को कि हमको करना क्या है। अभी कंप्यूटर खुद समझ चुके हैं, अभी क्या करना है वो खुद समझ चुके हैं। आप सिर्फ उसको बताइए कि ये मुझे करना है, बाकी खुद वो कैलकुलेट करके वो सब कुछ करके आपको दे देंगे। तो इतना स्ट्रांग हो रहा है Artificial Intelligence जो फ्यूचर में बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा। हाँ, इसका कुछ बैड इम्पैक्ट भी आ रहा है और मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट भी आएगा। और सोशल मीडिया के मतलब इंटरनेट के साथ साथ हर मतलब जो इंसान है उसके ऊपर भी प्रेशर इम्पैक्ट आएगा, क्योंकि आज बहुत सारे गलत काम भी Artificial Intelligence के माध्यम से किया जा रहा है। क्योंकि देखिए, घंटों का काम कई मतलब कुछ ही सेकंड्स के अंदर कंपनी करके दे रहा है, Artificial Intelligence करके दे रहा है। तो इस Artificial Intelligence बैंकिंग के हिसाब से, साथ ही साथ फाइनेंस, होम के हिसाब से और इंश्योरेंस, शॉपिंग्स, कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग, तो ये सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर Artificial Intelligence यूज़ किया जा रहा है। तो आज मैं जिस कंपनी के बारे में बात करूं उस कंपनी भी Artificial Intelligence के ऊपर ही काम कर रहा है। देखिए, एलन मस्क ने एक कमेंट्स किए थे कि Artificial Intelligence पूरा इस धरती को बर्बाद कर सकते हैं। तो उनका कमेंट अगर सही हो गया, हो गया तो सचमुच में कुछ ऐसा हो जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकते।
तो Artificial Intelligence के बारे में बात करूँ तो मैं इस कंपनी के डिस्कस करूँ तो जिस कंपनी के बारे में आज बात करने वाला हूँ उसका नाम है परसिस्टेंट। तो परसिस्टेंट एक ऐसे कंपनी है जो Artificial Intelligence के ऊपर काम कर रहा है। जो देखा जाए टाटा इलेक्सी वो भी काम कर रहा है और साथ ही साथ देखेंगे तो केपीआईटी टेक्नोलॉजी वो भी काम कर रहा है और परसिस्टेंट ये भी एक आईटी सेक्टर कंपनी है, वो भी काम कर रहे हैं। अगर इस कंपनी की इंडस्ट्रीज के बारे में बात करूँ तो कौन सा कौन सा इंडस्ट्रीज के ऊपर काम कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को। तो कंपनी बैंकिंग फाइनेंशियल के ऊपर, इंडस्ट्रीज के ऊपर, सॉफ्टवेयर एंड हाईटेक के ऊपर, टेक्नोलॉजी एंड मीडिया के ऊपर, life science, health care, insurance, ये सारे प्रोडक्ट्स जो डिमांडेबल है उसी डिमांडेबल प्रोडक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं। और कंपनी देखिए इंडस्ट्रियल के ऊपर, देखिए आर्टिफिशियल मशीन लर्निंग के ऊपर भी काम कर रहा है। तो इसका मतलब कंपनी में जो ग्रोथ पोटेंशियल है वो इस बेसिस में हो रहा है जो प्रोडक्ट का डिमांड फ्यूचर में सबसे ज़्यादा बढ़ने वाला है। इस कंपनी में खतरा कहाँ पे है, चलो मैं आपको बता दूँ। तो सबसे पहले कंपनी के कुछ स्ट्रेंथ के बारे में बता दूँ। कंपनी का टोटल ओवरऑल बात करूँ जियो जियोग्राफिकली, कंपनी 22,750 टोटल टीम्स मेंबर है, जहाँ पे कंपनी नॉर्थ सेंट्रल अमेरिका में तो 77% रेवेन्यू जनरेट करते हैं और इसका एम्प्लॉइज है नॉर्थ साउथ सेंट्रल अमेरिका में 2130 के आसपास, और जहाँ पे यूरोप कंट्री में 10% और जहाँ पे एम्प्लॉय है 377 के आसपास, और इंडिया में सबसे ज़्यादा मतलब एम्प्लॉइज़ है मगर रेवेन्यू बहुत कम है 10% के आसपास, और सबसे ज़्यादा एम्प्लॉइज़ है इंडिया में करीबन 20,200 के आसपास। और यहाँ पे देख सकते हैं बाकी जो रेस्ट ऑफ वर्ल्ड है उस रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में 1.8% के आसपास है, जहाँ पे 174 एम्प्लॉइज़ देखने को मिला। तो ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी यूरोप और अमेरिका में कंपनी बिजनेस करते हैं। तो कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है वो तो मैं आपको पहले समझा चुका हूँ। अगर कंपनी के बाकी डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो ध्यान दीजिएगा, कंपनी मोस्ट इनो मतलब इनोवेंट इनोवेशन जो यूज कंपनीज है वहाँ पे अंडर थर्टी कंपनीज में कंपनी का रैंकिंग फोर्टीन में है, और ग्लोबली फाइव हंड्रेड कंपनीज में कंपनी का रैंकिंग साठ नंबर में है। तो ग्लोबली जो 500 कंपनी है, टॉप फाइव कंपनीज है, उनमें से साठ नंबर रैंकिंग में कंपनी का नाम देखने को मिलता है। कंपनी देखा जाए तो largest bank both of US US and you India, तो जितने सारे बड़े से बड़े दिग्गज बैंक हैं उसके ऊपर भी काम कर रहा है, वहाँ पे कंपनी का रैंकिंग आठ नंबर में है आउट ऑफ टेन। तो ग्लोबली फिनटेक जो कंपनी है उनमें से कंपनी का रैंकिंग है ट्वेंटी फाइव, और कंपनी के टॉप मेडिकल जो मेडिसिन व मेडिकल जो डिवाइसेस है उसमें कंपनी सिक्स नंबर रैंकिंग में है आउट ऑफ टेन, और कंपनी यूएस हेल्थ सिस्टम के ऊपर चार नंबर रैंकिंग में है। और कंपनी के देखिए एनालिटिक्स और जो जो इंस्ट्रूमेंट है तो उसके ऊपर कंपनी थर्ड नंबर पोजीशन में है और फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के ऊपर कंपनी पाँच नंबर रैंकिंग में है। इसका मतलब कंपनी की जो रैंकिंग है वो अच्छा खासा लेवल में है और कंपनी धीरे धीरे उस रैंकिंग को वो ग्रोथ कर रहा है। इस कंपनी के सबसे जो स्ट्रेंथ लगा, कंपनी का आज तक की जितने जर्नी हुआ, कंपनी का जर्नी 2010 साल से देखे तो 127 के आसपास कंपनी का रेवेन्यूज था और यूएसडी मिलियन के हिसाब से। तो कंपनी का जो 127 था वो बढ़ते बढ़ते देखिए 10 साल नहीं 13 साल के अंदर 1000 पहुँच चुके हैं, जहाँ पे 2022 में सात सौ छियासठ के आसपास यहाँ पे टोटल देखने को मिला था रेवेन्यू सीएजीआर के हिसाब से। आज कितना है 1000 के ऊपर। तो कंपनी की आईपीओ आने के मतलब फ्रॉम आईपीओ के हिसाब से कंपनी का देखिए रेवेन्यू जो है वो 17 परसेंट के आसपास ग्रोथ हुआ और सीएजीआर के परसेंटेज के हिसाब से 27 परसेंट के आसपास ग्रोथ हुआ। तो कंपनी का जो ग्रोथ है बहुत हाई ग्रोथ के पोटेंशियल के हिसाब से कंपनी देखने को मिला है। अभी कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स कितना स्ट्रॉन्ग है वो देखना बहुत जरूरी है। आप ध्यान दीजिएगा फाइनेंशियल डिटेल्स में return of equity, return of capital employed दोनों ही बेस्ट लेवल में है, थर्टी परसेंट के ऊपर है, मतलब बेस्ट लेवल माना जाता है। कंपनी का कोई भी मतलब जो डेप्थ है वो ना के बराबर है। 900 करोड़ के आसपास कंपनी इनकम भी जनरेट किया हर साल में। और कंपनी का P ratio, industries P ratio थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर इस कंपनी का पी रेशियो मुझे मैं आपको कैलकुलेट करके दूँ तो पी रेशियो एक टाइम कहाँ पे गया था 65 तक और कंपनी करेक्शन करके अभी 40 तक लेके आया है। इसका मतलब हाई पोटेंशियल कंपनी फिर से वो रिकवरी करके ऊपर जाने के लिए। तो कंपनीज के जो देखा जाए तो कंपनी का जो फ्री कैश है, मतलब कंपनी के जो हाथ में कैश है, फ्री कैश पाँच सौ पाँच सौ बीस करोड़ के आसपास है। और कंपनी के डेप्थ ऑफ इक्विटी के बारे में बात करें तो पॉइंट वन सेवन के आसपास है। और कंपनी के जो इंटरेस्ट कवरेज है वो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फोर के आसपास देखने को मिला। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑफ इक्विटी सब कुछ पॉजिटिव में है। अगर मैं इसी कंपनीज के एनालिसिस के बारे में बात करूँ तो कंपनी में जो गुड पॉइंट्स हैं, कंपनी क्वार्टरली अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करते हैं। कंपनी का सीएजीआर परसेंटेज का जो प्रॉफिट है 24% के ऊपर है, बेस्ट लेवल में है। कंपनी की जो डिविडेंड है वो 36% के आसपास डिविडेंड पे आउट कर चुके हैं। कंपनी देखिए जो सेल्स ग्रोथ है वो 17% के आसपास 10 सालों में सेल्स ग्रोथ इंक्रीज हुआ है। तो सारे पॉइंट पॉजिटिव है। सिर्फ बुक वैल्यू के कंपनी के बहुत हाई लेवल में 9 टाइम्स कंपनी के हाई में बुक वैल्यू के हिसाब से ट्रेड कर रहा है। देखिए कोई भी स्टॉक अगर बुक वैल्यू के ऊपर ट्रेड कर रहा है तो ऑब्वियसली वो नेगेटिव पॉइंट है, फिर भी जब कंपनी के ग्रोथ है तब उस कंपनी में बुक वैल्यू मैटर नहीं करता। तो कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में बात करूँ, देखिए कंटिन्यूसली कंपनी सेल्स को इंक्रीज किया और इस बार जो सेल्स किया वो सबसे धमाका है और उसके हिसाब से एक्सपेंस को भी मेंटेन किया। और फर्स्ट टाइम कंपनी देखिए जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट प्रॉफिट दिखाया वो 1500 करोड़ तक लेके गया। तो देखिए इस तरीके से अगर ग्रोथ होगा सारे रेवेन्यूज का तो शेयर का भी ग्रोथ होगा, तो उसी तरीके से शेयर भागते देखने को मिला है। तो कंपनी का sales growth, profit growth, return of equity सब कुछ बेस्ट लेवल में है। उसी तरीके से कंपनी आपको धमाका रिटर्न भी दिया।
देखिए, जब स्मॉल कैप मीडियम टाइप कोई कंपनी का आप निवेश करते हैं ना, तो अगर आपने सही कंपनी चूज कर, कर लिया तो आपको कोई भी 40-50% तक रिटर्न देने से कोई नहीं रोक सकता। तो इस कंपनी उसी तरीके से रिटर्न आपको जनरेट करके दिया। अगर मैं इसी कंपनी के और डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो कंपनी के जो, अ, शेयर कैपिटल है वो आप देखेंगे तो वहाँ पे भी, अ, पॉजिटिव है। और रिजर्व के बारे में बात करूँ तो एक टाइम कंपनी का 800 करोड़ का रिजर्व था, आज 3800 करोड़ के आसपास देखने को मिला। तो कंपनी में ग्रोथ पोटेंशियल हर लगातार दिख रहा है। कंपनी का फिक्स एसेट देखिए एक टाइम 350 करोड़ के 300 करोड़ के आसपास था, आज 2300 करोड़ के आसपास देखने को मिला। तो इसका मतलब यहाँ पे भी पोटेंशियल है। तो कंपनीज के, अ, कैश फ्लो के बारे में बात करूँ, कंपनी कैश फ्लो हर साल में मेंटेन करता है। ऐसे नहीं कि कंपनी सिर्फ माल बेचे जा रहा है, सर्विसेज देते जा रहा है और कंपनी के हाथ में पैसा नहीं आ रहा है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है। तो सोचिए जब कंपनी यूएस मार्केट से सबसे ज़्यादा रेवेन्यूज कमा रहा है और यूएस मार्केट में सबसे ज़्यादा आज इकोनॉमिकली प्रेशर है, उस टाइम में भी कंपनी लाइफ टाइम हाई के आसपास है। तो सोचिए इस कंपनी जब यूएस में इन, आ, जो इकोनॉमिक स्लो डाउन है वो अगर ख़त्म हो गया तो इस कंपनी रॉकेट बनेगा। तो मेरे हिसाब से इन्वेस्टर के हिसाब से देखिए, इन्वेस्टर भी इस कंपनी के ऊपर कितना भरोसा करते हैं, चाहे वो एफ I S हो चाहे वो डी I S हो, पहले जितने निवेश करके रखे थे आज भी उतना निवेश है, थोड़ा स्टेक यहाँ पे बढ़ा है, घटाया नहीं। तो पब्लिक के पास भी उतना होल्डिंग है और प्रमोटर के पास भी उतना होल्डिंग है। हर कोई यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। तो आप किसके लिए इंतजार कर रहे हैं? तो अभी टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ तो ध्यान दीजिएगा, टेक्निकली चार्ट पैटर्न क्या बना। अगर मैं कोविड के टाइम में इसका प्राइस दिखा दूँ तो कोविड के टाइम में आपको इस कंपनी का प्राइस देखने को मिलेगा three thou three hundred fifty six seven के आसपास। वहाँ से कंपनी हाई कितने की है? 5000 के आसपास। सोचिए कंपनी आपको रिटर्न दिया कोविड के लेकर ये हाई लेवल तक, सिर्फ द-, दो सालों में कंपनी आपको रिटर्न दिया 900% के आसपास। और <laughs> सोचिए 900% के आसपास मतलब कंपनी आपका फंड 9 टाइम्स कर चुके हैं, 9 टाइम्स, तो 9 गुना आपका फंड कर चुके हैं और वो भी 2 साल के अंदर अंदर। यही तो पावर होते हैं mid cap and small cap type company में। तो बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर है, आपको लग रहा है वो large cap blue chip type company के ऊपर निवेश करके बैठे हुए हैं, ऐसे बिल्कुल भी नहीं। वो इस तरीके से कंपनी ढूंढते हैं और उसके ऊपर निवेश करते हैं। देखिए बहुत दिनों तक कंपनी एक ही जगह पे एक ही रेंज के ऊपर फंसे हुए हैं और जो रेंज बन रहा है मेरे हिसाब से स्ट्रॉन्ग रेंज है और कंपनी एक अच्छा खासा लेवल से यहाँ पे ब्रेकआउट किया और जो लेवल बना वो और, और मतलब reversal head and shoulder pattern है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक शोल्डर बना, यहाँ पे एक हेड बना, फिर से एक शोल्डर बना और रूल्स के हिसाब से जो शोल्डर बना उस शोल्डर के ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए, मतलब जो लेवल से उस लेवल के ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए, उसके ऊपर क्लोजिंग हुआ और नेक्स्ट कैंडल जो क्लोजिंग कैंडल है उसके ऊपर क्लोजिंग होना चाहिए। तो दोनों ही यहाँ पे जो फार्मूला है वो पॉजिटिव में है, इसका मतलब हाई पोटेंशियल है इस लेवल तक वो जाने के लिए। और लेवल कितना रहेगा? अराउंड 6880 रुपीज़ के आसपास। और अगर करेंट प्राइस से उस लेवल को टच करे तो करीबन 38% का गेन आपको मिल सकता है। आप कहेंगे सर कितना दिनों में मिलेगा? देखिए इसका कोई गारंटी नहीं होता है कब मिलेगा। हाँ, आपको मिलने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि जिस तरीके से पैरामीटर्स यहाँ पे देखने को मिला, जिस तरीके से वॉल्यूम क्रिएट हो रहा है, मेरे हिसाब से ये अच्छा खासा एक मोमेंटम दिखाएगा। तो मैंने तो एंट्री ले चुका हूँ, आपने क्या किया जरूर कमेंट करेंगे। तो ये था आज के अपडेट। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना। इस तरीके से इन डेप्थ एनालिसिस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।